ग्राम बंत्री जी की मनीपूर की चर्चा पर सहमती दिखाई होती तो अकेले मनीपूर विशय पर विस्तार से चर्चा हो सकती थी तो देश को भी आश्यरे हुआ है के लोग इतना जूट फ्याला सकते हैं ऐसे पाप करके गए हैं लोग चर्चा करो ग्राम बंत्री जी ने चिठ्षे ले करके कहा था उनके विबाग से जुड़ा विशय था लेकिन साहत नहीं था इरादा नहीं था और पेट में पाप था दर्द पेट में हो रहा था और उसब्द बोलो भाग जाओ कुड़ा कजड़ा फैंको भाग जाओ जूट खेलाओ भाग जाओ यहीं जिनका खेल है यह देश इनसे अपेख्षा जादा नहीं कर सकता है अगर इन्हों ने ग्राम बंत्री जी की मनीपूर की चर्चा पर सहमती दिखाई होती तो अकेले मनीपूर विशेपर विस्तार से चर्चा हो सकती थी हर पहलू पर चर्चा हो सकती थी और उनको भी बहुत कुछ कहने का मोका मिल सकता था लेकिन उनको चर्चा में रस नहीं था और कल अभीद भाई ने विस्तार से इस विशाई की चीज़े जब रखी तो देश को भी आश्यरे हुआ है कि लोग इतना जूट फेला सकते हैं ऐ इसे इसे पाप करके गए हैं लोग और उन्हाने आज जब अविस्वास का प्रसाव लाए और अविस्वास में सारे विस्वास पर वो बोले तो ट्रेजरी बेंच का विदाईत हो बनता है कि देश के विस्वास को प्रगट करें देश के विस्वास को नई ताकत देश के प हमने कहा था अकले मनिपूर के लिए आओ चर्टा करो ग्राह मंत्री जी ने चिठ्छे लिए करके कहा था उनके विबाग से जुड़ा भीश है था लेकिन साहत नहीं था इरादा नहीं था और पेट में पाप था दर्द पेट में हो रहा था और फोड रहे थे सार इसका ये प पर देश के ग्रहमत्री सिर्मान अमिर्शाह ने कल दो घंटे तक विस्तार्च और बड़े धैरियसे जरती भर्वी राजलीती के बिना सारे विशय को विस्तार्च समझाया सरकार की और देश की चिंद्धा को प्रगट और उसमें देश की जन्ता को जागरूः करने का भी प्रयास था उसमें इस पूरे सरदन की तरब से विस्तु 2017 का संदेश बणिपूर को पहुंचाने का इरादा था उसमें जन सामान्य को सुखशित करने का भी प्रयास था एक नेक इमान्दारी से देश की भलाई के लिए और ही है इसलिए इन्हों ने यही खेल किये यही स्थिता किया है कि अधर ने अध्यक्रम हो दाए कि कल वैसे विस्तार से अमिद भाई ने बताया है मणिपूर में अधालत का एक हैसला आया है अब अधालतों में क्या हो रहा है वह हम जानते हैं और उसके पक्ष विपक्ष में जो परिस्तित्या बनी है हिंसा का दोर शुरू हो गए और उसमें बहुत परिवारों को मुश्किल हुए अने दोने अपने स्वजन भी खोए महिलाओं के सांथ गंबीर अपरात हुआ और यह अपरात अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और में देश के समी नागरिकों को आस्वस्त करना चाहता हूं कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे हैं निकट भविश में सांती का सुरत जुरूर हुगेगा बनिपूर फिर एक बार नए आत्मी स्वास के साथ आगे पड़ेगा मैं बनिपूर के लोगों से भी आगरपूर को कहना चाहता हूं वहां की माताओं बेहनों बेटियों से कहना चाहता हूं देश आपके साथ है हम सब मिलकर के कोई यह हो या न हो हम सब मिलकर के इस चनोती का समाधान दिखा लेंगे वहां फिर से सांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वाद दिलाता हूं कि मनिपूर फिर विकास के रहा पर तेज ग्रती से आगे बढ़े उसमें कोई प्रयांसों में कोड कसर नहीं रहेंगी कि अधर ने अध्यक्तना होता है कि यहां सदन में कि मां भारती के बारे में जो कहा रहा है कि उसने हर भारती की भावना को गहरी ठेश पहुंचाई है कि अध्यक्ति पता नहीं मिजे क्या हो गया है कि सप्ता के बिना कि ऐसा हाल किसी का हो जाता है कि सप्ता सुख के बिना जी नहीं सकते है कि और क्या भाशा बोल रहे है कि अध्यक्ति अध्यक्त पताने क्यों कुछ लोगों को भारत मा की मुर्त्यों की कामना करते निजर आ रहे हैं इससे बड़ा दुर्वागी क्या है यह वो लोग हैं जो कभी लोकोत दद्र के हैत्या की की बात करते भी सम्वीधान की हैं की बात करते तरदासल जो इनके मन में है वही उनके कृतित्व में सापने आ जाता है मैं हरान हूँ और यह बोलने मले कौन लोग है क्या यह देश भूल गया है यह 14 अगस्त विभाजन विभी शिकार पीड़ा दायक दिवस आज भी हमारे सामने उन चीफिक को लेकर के उन दर्द को लेकर क्या आप यह वो लोग जिन्होंने माँ भारती के तीन तीन टुकड़े कर दिये जब माँ भारती कियों गुलामी की जंजिरों से मुक्त करना था जब माँ भारती की जंजिरों को तोड़ना था बेडियों को काटना था तब इन लोगों ने माँ भारती के बुजाएं कार दी माँ भारती के तिन तिन तुकड़े कर दिये और ये लोग किस मूँ से अथा बोलने की हिम्बत करते हैं अधिनिय अधिजी ये वो लोग है जिस वंदे मातनम गीत ने देश के लिए मन मिटने की प्रेणा दे थी हिंदुस्तान के हर कौने में बंदे मात्रम चेतना का स्वर बन गया था तुस्ती करण की राजनिति के चलते उन्होंने माँ भारती के हिस टुकड़े किये तना नहीं बंदे मात्रम गीत के भी टुकड़े कर दिये लोग ये वो लोग है मानिय अधिगी जो भारत तेरे टुकड़े होंगे ये गैंग ये नाराव लगाने वाले लोग इनको बढ़ावा देने के उनका प्रोचान करने के लिए पहुंच जाते हैं भारत तेरे टुकड़े होंगे जो भारत तेरे टुकड़े होंगे